Welcome students. Today we are going to talk about the third part of this chapter, that is the working capital investment level. यहाँ पे हम क्या सीखेंगे? यहाँ पे सिर्फ इतना सा सीखेंगे कि भाई हमने अभी तक क्या सीखा था, हमने ये सीखा था कि नंबर ऑफ़ डेज़ कितने लगते हैं हमारे कैश को वापस आने में। नंबर ऑफ़ डेज़ हमने सीख लिया। अब हमको ये सीखना है कि यार वर्किंग कैपिटल में हमारे पैसे कितने ब्लॉक होंगे। हमको बस यहाँ पे ये निकालना है कि कितना पैसा हमारा रिसीवेबल्स में है, कितना पैसा हमारा पेएबल्स में, घुमा फिरा के नेट वर्किंग कैपिटल हमें कितना चाहिए वो हम यहाँ निकालने की कोशिश करें। आपको अब जब क्वेश्चंस आएंगे तो वहाँ पे आपको नंबर ऑफ़ डेज़ पहले से गिवन रहेगा और उसकी हेल्प से आपको निकालना होगा कि आपको वर्किंग कैपिटल कितना बिजनेस में लगाना पड़ेगा। The working capital ratios can be used to predict the future level of investment. हमको वर्किंग कैपिटल रेशियोज के हेल्प से ये क्या निकालेंगे, वर्किंग कैपिटल रेशियोज ये निकालेंगे कि फ्यूचर में हमें कितना अपने वर्किंग कैपिटल के रूप में पैसा लगाना पड़ेगा। The financial position statement figures required, this is done by rearranging the formula. जो हमने फॉर्मूला सीखा था उसी को देखो रीअरेंज कर रहे हैं। आपको याद होगा रिसीवेबल्स को हम लोग क्रेडिट सेल से डिवाइड कर रहे थे, अब क्या कर दिए, रिसीवेबल्स को हम 365 से डिवाइड करके मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं क्रेडिट सेल से। बस ध्यान दीजिएगा, फॉर्मूला बहुत सिंपल सा हुआ, कुछ मुश्किल नहीं लग रहा होगा। रिसीवेबल्स को हम पहले डिवाइड कर रहे थे क्रेडिट सेल से, अब हम क्रेडिट सेल से डिवाइड ना करके हम लोग इसको डेज से डिवाइड कर रहे हैं और इसको मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं सेल्स से। तो आपको क्या मिल के आ रहा है, आपको मिल के आ रहा है कि हमको रिसीवेबल्स के में हमारा कितना रुपया हमें रिक्वायर्ड होगा वर्किंग कैपिटल का। Working capital investment level, uh, the level of working capital required is affected by the following factors. अब अगर आप उधारी पे सामान ज़्यादा बेचते हो, क्रेडिट पे सामान ज़्यादा बेचते हो, तो आपको ज़्यादा वर्किंग कैपिटल चाहिए होगा। The level of working capital required is affected by the following factor. Nature of business, मैंने पहले ही बात किया, कंस्ट्रक्शन का हो, अगर आप पेरिशेबल गुड्स जैसे कि मान लीजिए जैसे समोसे हो गए, ये सब चीज़ों का बेचते हो तो कम होता है उनका क्रेडिट पीरियड। अब manufacturing company need more inventory than the service companies. Uncertainty, जितनी ज़्यादा अनसर्टेनिटी रहेगी उतना ज़्यादा आप माल अपने माल ला के रखे रहोगे। Uncertainty in supplier delivery, uncertainty would mean that extra inventory needs to be carried in order to cover fluctuation. The overall level of activity of the business, कितना हमारा बिजनेस का एक्टिविटी कितनी ज़्यादा है, अगर कम है तो कम वर्किंग कैपिटल चाहिए, ज़्यादा बड़ा लेवल है तो भैया ज़्यादा वर्किंग कैपिटल चाहिए। As output increases, receivables, inventory etcetera all tend to, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है जैसे जैसे आपका लेवल बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा, ये सब चीज़ें बढ़ती चली जाएंगी। The company's credit policy, the tighter the company's policy, the lower the level of receivable. मतलब अगर आप बहुत स्ट्रिक्ट हो कि नहीं हमको ज़्यादा लॉन्ग पीरियड ऑफ उधार नहीं देना है, तो हमारा जो रिसीवेबल्स का जो पीरियड रहेगा वो छोटा रहेगा। The length of operating cycle, the longer it takes to convert material into finish goods. अब रॉ मटेरियल लाए और फिनिश गुड्स कन्वर्ट करने में आपको सौ सौ दिन, पचास पचास दिन लग जा रहा है into cash, the greater the investment in working capital. अगर आपको चार दिन पाँच दिन में कर ले जा रहे हो तो भैया आपको वर्किंग कैपिटल में जो पैसे ब्लॉक होंगे वो कम होंगे। लेकिन अगर आप बहुत लंबा समय लगा रहे हो वर्किंग कैपिटल को फिनिश गुड्स बनाने में तो आपको ज़्यादा वर्किंग कैपिटल चाहिए होगी। The credit policy of suppliers, the less credit the company is allowed to take, the lower the level of payables and the higher the net investment working capital. फिर वही बात, अगर आपको साहब उधारी पे कम, देखो लिखा ना credit policy of supplier, supplier जो आपको उधारी पे सामान दे रहे हैं वो अगर बहुत छोटे समय के लिए, दो दिन, चार दिन, पाँच दिन के लिए दे रहे हैं, तो ये आपके लिए एक बुरी बात है, ताकि क्योंकि आप जब उधारी पे सामान ला नहीं रहे हो और अगर आप उधारी पे सामान बेच रहे हो तो सोच लीजिए आप कैश में पैसा दे दिए और यहाँ पे आप सौ सौ दिन, सौ सौ दिन, अस्सी अस्सी दिन, सत्तर सत्तर दिन तक आप पैसे वहाँ ब्लॉक हो रखे हैं, तो इससे आपको ज़्यादा वर्किंग कैपिटल की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि आपको फिर से कैश चाहिए होगा। अब पहले आप ज़रा ये भी समझ लेते हैं कि कैसा कैलकुलेशन कैसे करना है। बहुत सिंपल सिंपल सी चीज़ है। आपका साल भर में देखा जाए तो सेल्स जो आपका हो रहा है वो साहब दस मिलियन का हो रहा है। मटेरियल जो आप परचेज़ करते हो साहब ये नॉर्मली आपका छः ब्लॉक रहता है, इतने का मटेरियल लाते हो, अदर कॉस्ट में जितने रुपए खर्च हो रहे हैं, दस में से छः गया, दो गया, आठ, आठ दे दो, that is the profit. ठीक, इतनी सी बात यहाँ कही गई। The following working capital ratio are expected to apply. Inventory days यहाँ पहले से दिए हुए हैं। इन्वेंट्री जो आपके रहते हैं साहब वो करीब तीस दिन तक आपके ब्लॉक रहते हैं। रिसीवेबल्स जो हैं वो आपको साठ दिन में ऑन एवरेज आपको पैसा देते हैं और पेबल्स जो हैं वो आप भी आपको चालीस दिन में करीब करीब पैसा देते हैं। Compute the working capital require, आपको यहाँ पे कितने वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट है उसकी बात यहाँ पे की गई है। तो बस कुछ नहीं, सिंपल सा आइए देख लीजिएगा, फॉर्मूला दिखा देता हूँ मैं। इन्वेंट्री में आपको कितना रुपया ब्लॉक करना पड़ेगा, फॉर्मूला क्या था? फॉर्मूला था साहब यहाँ पे, अब आपका इन्वेंट्री कितने का है, पहले इन्वेंट्री लिख दीजिए। इन्वेंट्री आपका जो है मटेरियल है, है ना, तो मटेरियल छः अपॉन क्या था three sixty five into inventory किस पर डिपेंड करता है साहब, इन्वेंट्री आपका जो डिपेंड करता है, सॉरी मैंने डेज ऊपर लिखना चाहिए था ना, डेज मैंने नहीं लिखा, रुकिए फिर से लिखता हूँ। डेज, डेज कितने इन्वेंट्री के थर्टी हैं और इन्वेंट्री कितना है सिक्स है, तो कितना आ गया आपका यहाँ पे, ये आपका आ गया zero point four nine million. Inventory के बाद रिसीवेबल्स की बात कर लेते हैं। रिसीवेबल्स में कितना रुपये ब्लॉक होगा आपका, रिसीवेबल्स हमको डेज निकालना है सबसे पहले, डेज हमको यहाँ दिया है forty, sorry sixty, sixty days upon three sixty five into receivables किस पे डिपेंड करता है, सेल्स पे, that into ten, that is कितना आ जाएगा साहब ये, ये आपका आ गया one point six four million. Payables की अगर हम बात कर लें साहब, तो पेबल्स की अगर देखें, पेबल्स आपका फोर्टी दिन का है upon three sixty five into payables किस पे डिपेंड करता है, परचेज कॉस्ट पे, that is six, तो ये कितना आ गया आपका, ये आपका जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स आ गया।
तो नेट देखा जाए तो आपको कैश जो चाहिए कितना, मतलब कैश क्या वर्किंग कैपिटल कितना चाहिए आपको, that is 1.47 million आपको चाहिए सर। यही आपका क्या आ जाएगा, यही आपका आंसर। वर्किंग कैपिटल रिक्वायर्ड कितना हो गया आपका, वर्किंग कैपिटल रिक्वायर्ड आपका हो गया 1.47 million and this is the answer sir. ठीक, चल अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बहुत देखिए सिंपल सिंपल से क्वेश्चन हैं। अब यहाँ बात की गई है साहब एडिशनल क्वेश्चन के बारे में बात की गई है, वर्किंग कैपिटल इन्वेस्टमेंट लेवल कितना हमारा वर्किंग कैपिटल इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। अ कंपनीज एनुअल सेल्स जो यहाँ दी गई है वो 8 मिलियन की दी गई है with a markup on cost. यहाँ ध्यान दीजिए मार्कअप दिया है, मतलब ये किस पे दिया है, ये आपका कॉस्ट पे दिया है। ठीक, ध्यान दीजिएगा ये आपका किस पे दिया, कॉस्ट पे दिया है ऑन कॉस्ट ऑफ 60%। तो यहाँ पे जो कॉस्ट के मुकाबले 60% प्रॉफिट हमारा हो रहा है। इट नॉर्मली सेटल्स पेबल्स, जो हम लोग पेबल्स का सेटलमेंट करते हैं वो नॉर्मली 2 महीने बाद करते हैं। After make made holding 1 month worth of demand in inventory, हमारे पास इन्वेंट्री रहती है वो नॉर्मली 1 महीने तक पड़ी रहती है। इट अलाउज रिसीवेबल, और हमारे रिसीवेबल्स हैं हमारे वो हमको 1.5 महीने बाद पैसा देते हैं। And the cash balance currently stands at, और हमारे पास आज की डेट में जो कैश हमारे पास पड़ा हुआ है वो 1.25 मिलियन, that is बारह लाख पचास हज़ार है ना, इसको हम लोग लिख सकते हैं 1.25 मिलियन डॉलर्स हमारे पास पड़े हुए हैं। ठीक है, what is the current and quick ratio, दोनों रेशो यहाँ पूछा, बहुत ही सिंपल सा है, आइए झट से कर दें इसको। तो फिर लिखिए बात, answer to this question can be found after the okay, वो तो आंसर लिखा, ठीक। आइए देखते हैं साहब, रेवेन्यू, रेवेन्यू कितना है आपका यहाँ पे, रेवेन्यू यहाँ पे दिया है 8 मिलियन, ठीक है। कॉस्ट ऑफ सेल्स कितना दिया है हमको नहीं पता, हमको ग्रॉस प्रॉफिट दिया है क्या, हाँ हमको ग्रॉस प्रॉफिट पता है। ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, ग्रॉस प्रॉफिट 60% है। तो चलिए इसको ज़रा अपनी सिंपल भाषा में लिख लेते हैं। ध्यान दीजिए जब भी कभी ऐसे क्वेश्चन आप सॉल्व करते हैं ऑलवेज क्या करिए, मार्कअप मार्जिन केस में जो भी दिया है, मार्कअप दिया है किस पे दिया है, कॉस्ट पे दिया है, तो कॉस्ट को क्या मानेंगे, 100 मानेंगे। इसके मुकाबले हमारा प्रॉफिट कितना है, 60 है। तो रेवेन्यू में से कॉस्ट ऑफ सेल लेस होता है, तो किसमें से 100 लेस करेंगे 60 मिल जाए, इसका मतलब 160 में से अगर 100 लेस करेंगे तो 60 मिलेगा। आप क्या करिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपको कितना मिल जाएगा, ये आपको मिल जाएगा 5। अब 8 में से 5 गए तो 3। बात समझ आइएगा, ऐसे ही करिएगा हमेशा, तभी आपका आंसर आएगा। इसके बाद अब आती है पेबल्स की निकालने की बातें, पेबल्स, रिसीवेबल्स और इन्वेंट्री। पेबल्स जो हैं साहब आपके यहाँ कितने के हैं, पेबल्स हमारे दो महीने के होते हैं, two upon three sixty five. अच्छा ध्यान दीजिएगा, यहाँ मैं थ्री सिक्सटी फाइव नहीं लूँगा, यहाँ पे मैं ट्वेल्व लूँगा, क्योंकि यहाँ बात जो हो रही है वो मंथ्स की हो रही है। रिसीवेबल्स कितने हैं, one point five upon twelve. Inventory कितना है हमारा यहाँ पे, एक महीने बटा बारह। पेबल्स किस पे डिपेंड करता है, परचेज पे डिपेंड करता है। तो परचेज यहाँ पे कितने का है, पाँच। ध्यान दीजिए, यहीं से मैं लिया, ये देखिए यहाँ पाँच, तो ये हमारा आ गया साहब पाँच, यहाँ लिख देंगे। रिसीवेबल्स किस पे डिपेंड करता है, सेल्स पे डिपेंड करता है, तो ये हमारा आठ आ गया। इन्वेंट्री भी हमारी साहब कॉस्ट ऑफ सेल्स पे ही पर डिपेंड करेगी, दैट इज़ पाँच। तो निकाल दीजिए साहब, ये आपका आ जाएगा zero point eight three three million, ये आपका आ जाएगा साहब वन मिलियन, और ये आपका आ जाएगा साहब zero point four one seven million. इसके बाद साहब अब इन्होंने पूछा क्या है आपसे, आपसे पूछा है यहाँ पे करंट रेशो और क्विक रेशो के बारे में। आइए ज़रा उसको भी निकाल देते हैं। तो करंट रेशो का फॉर्मूला होता है सभी इन्वेंट्री, सभी एसेट्स अपॉन लाइबिलिटीज़। एसेट्स यहाँ क्या क्या है, inventory plus receivables plus cash upon liabilities, that is payables. Inventory यहाँ कितना है साहब आपका, इन्वेंट्री है आपका zero point four one seven plus receivables कितना है आपका वन, प्लस कैश कितना दिया है one point two five million, payables कितना है आपका zero point eight three three, ये आपका आ गया three point two times. Current ratio हमारा ये आ गया। और अगर मैं इसी को निकालना चाहूँ लिक्विड रेशो तो कैसे निकलेगा साहब, आप ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको सिखाया था कि इन्वेंट्री को हम लोग शामिल नहीं करते हैं। आपसे दो चीज़ों को ले लीजिए, रिसीवेबल्स को और कैश को ले लीजिए। One plus one point two five divided by payables कितना है ज़ीरो पॉइंट एट थ्री थ्री, तो मैं इसको थोड़ा डार्क लिख देता हूँ, one plus one point two five divided by zero point eight three three, इसको जब निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा आपका टू पॉइंट सेवन टाइम्स। तो लिक्विड रेशो आपका निकल के आया टू पॉइंट सेवन टाइम्स और करंट रेशो निकल के आ गया आपका थ्री पॉइंट टू टाइम्स। इतना सही आपसे हमने क्वेश्चन पूछा था और कुछ खास बातें नहीं पूछी थी। अब चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, थोड़ा सा बड़ा है लेकिन इजी है, ऐसा मुश्किल कुछ भी नहीं है। मैं इसमें बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा, मैं सब बातें आपको सिखा दूंगा अभी।
ऐसा यहाँ लिखी है बातें, एडिशनल क्वेश्चन ये लिखा है, the following data relates to the Mangam company, a manufacturing company. Sales इनका दिया हुआ है 15 लाख रुपए का, that is 1.5 million. Cost of sale, cost, cost as percentage of sales, direct material कितना है 15 लाख का 30%, पंद्रह तिया पैंतालीस, साढ़े चार लाख रुपए का है। लेबर जो है वो 25% of sales, variable over 10%, fixed over 15 और ये 5, कुल मिला के देखोगे तो 90 हो रहा है टोटल। नॉर्मली इसका कोई यूज़ है नहीं वैसे, ठीक है, लेकिन पता होना चाहिए। इसके बाद और क्या दिया है क्वेश्चन में, average statist-, uh, statistics relating to the working capital are as follows. Receivables take 2.5 months to pay, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें हैं। Raw material are in inventory for 3 महीनों के लिए। W I P represents 2 months and 2 months half produced. ध्यान दीजिएगा, मैं बताऊंगा क्या है ये, आधा प्रोड्यूस्ड गुड्स 2 महीने पड़ा रहता है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है इस पूरे क्वेश्चन के लिए, ये आपको कंफ्यूज करेगा। Finished goods represents 1 month production, जो फिनिश्ड गुड्स है साहब वो आपका 1 महीने तक पड़ा रहता है। क्रेडिट is taken, हम उधारी जो लेते हैं वो उध-, जो मटेरियल खरीदते हैं उनको हम 2 महीने बाद पैसा देते हैं। लेबर वालों को 1 हफ्ते बाद देते हैं। वेरिएबल ओवरहेड्स का 1 महीने बाद, फिक्स्ड ओवरहेड का 1 महीने बाद, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन वालों का हम लोग आधे महीने बाद पैसा देते हैं। W I P and finished goods are valued at cost of material, labour and variable overhead expense. ध्यान दीजिएगा, डब्ल्यू आई पी का जब हम कैलकुलेशन करेंगे तो उसमें मटेरियल, लेबर और वेरिएबल एक्सपेंसेस को हम लोग सबको शामिल करेंगे। मैं दिखाऊंगा कैसे शामिल करेंगे, ये बहुत, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बस याद रखिएगा। डब्ल्यू आई पी में किन किन चीज़ को शामिल करेंगे, वो कॉस्ट ऑफ मटेरियल, लेबर और वेरिएबल एक्सपेंसेस को शामिल करेंगे साहब। फिर लिखी हैं बातें, Compute the working capital requirement for Mangwam company assuming that the labor force is paid for 50 weeks, 50 working weeks in each year. हम लोग यहाँ पे ये मान के चलेंगे एक साल में कितने वीक्स होते हैं, एक साल में 50 हफ्ते होते हैं, ऐसा हम मान के चलेंगे। तो हम one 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 upon fifty करेंगे, वन अपॉन फिफ्टी टू नहीं करेंगे। इन्होंने क्वेश्चन को सिंपल रखने के लिए ऐसा कहा है। The answer to this question can be found out, okay, वो तो आंसर की बात, ठीक है। चलिए अब हम जरा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की बात करते हैं सर। बहुत ही सिंपल तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, बस आप ध्यान देते रहिएगा। और प्लीज़ इस क्वेश्चन को अपनी किताब में खोल लीजिए, क्योंकि मैं मल्टी बार बार ऊपर नीचे करने में दिक्कत हो जाएगी, इसलिए प्लीज़ क्वेश्चन लेंदी जाएगा, इसलिए मैं इसको एक अलग पेज पे करने की कोशिश करता हूँ जो पेज पूरा ब्लैंक हो, ठीक है। मेरे पास क्वेश्चन खुला हुआ है, आइए मैं इसको स्टार्ट करता हूँ करना, ठीक। अब कॉस्ट इनकर्ड की बात कर लेते हैं, नंबर 1, ठीक।
अब डायरेक्ट मटेरियल में कितना खर्च हुआ है आपका? पंद्रह लाख का अगर आप थर्टी परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा? ये आएगा साढ़े चार लाख। इसके बाद डायरेक्ट लेबर, डायरेक्ट लेबर में साहब आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट है, तो पंद्रह लाख का ट्वेंटी फाइव परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा? ये आपका आ जाएगा thirty seven lakh, sorry three lakh seventy five thousand. फिर वेरिएबल ओवरहेड्स का अगर निकालेंगे पंद्रह लाख के हिसाब से दस परसेंट, तो पंद्रह लाख का दस परसेंट that is एक लाख पचास हज़ार। इसके बाद फिक्स्ड ओवरहेड पंद्रह लाख का क्वेश्चन में सब दिया हुआ है, कितना दिया है? फिफ्टीन परसेंट दिया है, तो ये कितना आ जाएगा? ये आपका आ जाएगा साहब दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये। और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस जो दिया हुआ है वो पंद्रह लाख का फाइव परसेंट दिया है, तो कुल मिला के हमारा ये बड़ा लंबा चौड़ा खर्चा यहाँ पे हमारा हो गया है पचहत्तर हज़ार रुपया। इसके बाद साहब हमको यहाँ पे करंट एसेट्स, ऐसा पूछा क्या है हमको, यहाँ पूछा है वर्किंग कैपिटल कितना लग रहा है, यही तो पूछा, देख लीजिए मैं दिखा देता हूँ आपको साहब। पूछा ना calculate the working capital require. Working capital का मतलब क्या हो गया? टोटल करंट एसेट्स माइनस क्या करेंगे, करंट लाइबिलिटीज, यही तो करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे साहब, सबसे पहले हम निकालने की कोशिश करेंगे करंट एसेट्स, उसके बाद हम निकाल लेंगे करंट लाइबिलिटीज और आपस में माइनस कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, वर्किंग कैपिटल का फॉर्मूला होता है current assets minus current liabilities. सबसे पहले हम करंट एसेट्स निकालने की कोशिश करते हैं, ठीक, देखिए कैसे कैसे निकलेगा। आइए सर, इसके बाद value of current assets, finish goods जो आपके रहते हैं, ध्यान दीजिएगा, फिनिश गुड्स जो रहते हैं नॉर्मली कितने महीने रहते हैं, आप ज़रा अपने ऊपर जो पॉइंट दिया है उसके one two three fourth point में देखिए, फोर्थ पॉइंट में देखिए क्या लिखा है। फोर्थ पॉइंट में दिया है कि फिनिश गुड्स जो रहते हैं वो वन मंथ प्रोडक्शन के रहते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि फिनिश गुड्स आपके पास स्टॉक में कितने दिन रहते हैं, एक महीने रहते हैं। तो फिनिश गुड्स की पूरी वैल्यू कितनी है, फिनिश्ड गुड्स की जब पूरी वैल्यू है साहब वो आपके पास देखिए कैसे निकलेगा, डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट लेबर और वेरिएबल ओवरहेड्स सबको जोड़ दीजिए। ये पंद्रह लाख था, एक लाख पचास हज़ार था ना ये, ठीक। साढ़े चार लाख और डेढ़ लाख कितना होता है, ये होता है छः लाख, छः में तीन जोड़ेंगे छः तीन नौ, नौ लाख पचहत्तर हज़ार रुपये। तो ये आ जाएगा one upon twelve into nine lakh seventy five thousand. I hope आपको बात समझ में आ रही होगी। फिर रॉ मटेरियल की बात कर लेते हैं। आपको दिख रहा होगा कि मैं वही आइटम ले रहा हूँ जो आइटम हमारे साइकिल में घूमता है। रॉ मटेरियल कितने महीने रहता है? तीन महीने रहता है। रॉ मटेरियल डायरेक्टली दिया हुआ है साढ़े चार लाख, उसी का ले लीजिए साढ़े चार लाख, ठीक। तो ये कितना आ जाएगा साहब, ये आपका आ गया eighty one thousand two hundred and fifty, ये आपका आ गया एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ। आगे की बात कर लेते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट है डब्ल्यू आई पी, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान से देखना मैं कैसे कैसे करूँगा। जब कोई चीज़ बन रही है तो उसके अंदर रॉ मटेरियल पूरा होगा या सोचिएगा कोई चीज़ हम बना रहे हैं वो अभी प्रोसेस में है, तो सब्जी जब बनाते हैं तो आलू प्याज पहले डाल देते हैं पूरा या आलू भी छोड़ देते हैं आधा बाहर कटोरी में रख लेते, बचा, बचा लेते हैं कच्चे आलू, आलू पूरा डल जाएगा। जो चीज़ बाकी रहेगी, अभी आधा आलू पका है इसका मतलब हमने आधी मजदूरी कर दी है, अभी हमको लेबर अभी आधा भी करना है, तो हम लोग ऐसा, हम अब ये तो क्लियर है नहीं ना कि थर्टी परसेंट मजदूरी की आधा, तो हम लोग यहाँ मान के चलते हैं जब भी कभी क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे तो मान के चलते हैं कि लेबर अभी आधा हो गया, हर चीज़ का आधा कर देते हैं। मसाला अभी या जो भी वेरिएबल ओवरहेड छोटे मोटे चलते हैं, गैस, गैस पूरी जल चुकी है क्या? नहीं, गैस अभी आधी जली है, है ना, लेबर अभी आधा हुआ, लेकिन हाँ जो इसमें कच्चा माल है, आलू पूरा डल चुका है, गोभी पूरा डल चुकी है, ऐसा तो नहीं होता कि आधी गोभी बाहर रख देंगे, आधी आधा आलू बाहर रख देंगे, आधा थोड़ा आलू डालेंगे, आलू गोभी पूरा डल चुका होता है लेकिन सब चीज़ आधी डली होती है। तो हम लोग यहाँ क्या करने वाले हैं साहब, देखिए कैसे कैसे करेंगे। अब यहाँ पे बात हो रही है डब्ल्यू आई पी के बारे में, तो डब्ल्यू आई पी में क्या लिखा है, आप पॉइंट को पढ़िए। W I P, W I P represents two months half produced goods. जो डब्ल्यू आई पी है वो क्या दिखाता है, वो ये दिखाता है कि आपका आधा प्रोड्यूस्ड गुड्स है वो दो महीने तक आपका पड़ा रहता है, ठीक। अब नीचे देखिएगा, W I P and finished goods are valued at cost of material, labour और वेरिएबल ओवरहेड्स। अब, अब इंपॉर्टेंट बात क्या है, डब्ल्यू आई पी जो रहता है वो दो महीने में पूरा बन जाता है, तो दो महीने में पूरा बन जाता है तो आधे हाफ प्रोड्यूस्ड गुड्स है, तो आधा कब बनेगा वो, एक महीने में, ठीक। इतनी सी बात याद रखिएगा। अब दिखाता हूँ मैं बात को पूरी।
तो अब साहब यहाँ बात ये आई कि डब्ल्यू I P में मटेरियल की बात सबसे पहले कर लेते हैं हम लोग। मटेरियल कितना महीना लेंगे हम लोग? दो महीने नहीं लेंगे, कितना लेंगे हम लोग? एक महीना लेंगे। तो ये हो जाएगा साहब, अब कितना आ रहा है ये? One by twelve into four lakh fifty thousand material का, ठीक। लेबर कितना है साहब? लेबर है आपका एक, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक इंपॉर्टेंट बात, एक इंपॉर्टेंट। तो ये कितना आ गया साहब? ये आपका आ गया three lakh seventy five thousand. चार लाख पचास हज़ार को डिवाइड करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान देखना मैं कैसे कैसे कर रहा हूँ। डिवाइड बाई ट्वेल्व करेंगे कितना? थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड आ गया, नहीं thirty seven thousand five hundred, sorry thirty seven thousand five hundred, ठीक है। मैं थ्री लाख सेवेंटी, वही मैं कहूँ, मैं बड़ा आ रहा था अमाउंट, चार लाख पचास हज़ार का इतना कैसे, तो ये आ जाएगा आपका साहब three thirty seven thousand five hundred. इसके बाद लेबर जो है और क्या है आपका वेरिएबल ओवरहेड्स, ठीक। अब क्या लिखा है? W I P represents two and half two months half produce goods. तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं साहब? अच्छा, अगर मैं यहाँ पे इसी चीज़ को एक और तरीके से लिख के दिखाता हूँ आपको, मैं लिख के दिखाऊँ इसी चीज़ को एक और तरीके से, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं two by twelve into two lakh twenty five thousand लिख सकते हैं। देखिए ये कितना आता है, ये भी आपका यही आएगा thirty seven thousand five hundred. और टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड किसका है? फिनिश्ड गुड्स का है, है ना, फिनिश मतलब सॉरी ये किसका है? फिक्स्ड ओवरहेड्स का है। फिक्स्ड ओवरहेड्स कितना है आपके साथ? दो लाख पच्चीस हज़ार। इसको इसको मत जोड़िए, पता है फिर आपको कन्फ्यूजन है, मैं आपको बहुत इस, ये सब कराऊंगा तो फिर आपको फिर एक नया रिलेशन निकाल लोगे आप लोग। आप इतना से ध्यान रखिए कि वन मंथ हाफ कितना हो गया, one by twelve that is four fifty. Labour कितना होगा साहब? लेबर आपका जो यहाँ पे है वो आपका three lakh twenty five thousand का है, इसका भी वन बाई ट्वेल्व कर लीजिए, three lakh seventy five thousand into one by twelve that is thirty one thousand two hundred and fifty. ठीक, मैं वो वाला कराऊंगा तो एक नया सिस्टम बन जाएगा। ठीक है, आप इतना एक ही सिस्टम तैयार रखिए कि भैया जो भी दिया हाफ दिया सबका हाफ हाफ कर लीजिए। ठीक है, वेरिएबल ओवरहेड्स, वेरिएबल ओवरहेड्स की अगर हम बात करें तो यहाँ भी वन बाई ट्वेल्व इंटू कितना है साहब वेरिएबल ओवरहेड्स हमारा एक लाख पचास हज़ार रुपये का है, इंटू एक लाख पचास हज़ार ये कितना आ गया? ये आपका आ गया बारह हज़ार पाँच सौ। सबको जोड़ लीजिए साहब, thirty seven thousand five hundred plus thirty one two fifty plus twelve thousand five hundred, that is eighty one thousand two hundred. तो कुल मिला के आपका जो ये आया वो आपका आ गया eighty one thousand two hundred. तो अब आपके पास क्या क्या आ गया? फिनिश गुड्स आ गया है, रॉ मटेरियल आ गया, डब्ल्यू आई पी आ गया। अब रिसीवेबल्स निकाल लीजिए, है ना, रिसीवेबल्स भी तो निकालते हैं। आइए रिसीवेबल्स निकाल लेते हैं। रिसीवेबल्स की अगर बात की जाए तो ये कितना है, ये आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है। सबसे first two and half months to pay, तो ये कितना आ जाएगा two point five divided by twelve into sales कितने का है आपका, सेल्स आपका साहब यहाँ पे पंद्रह लाख रुपए का है। ये आपको क्वेश्चन के फर्स्ट लाइन में दी हुई है, ये दिया है पंद्रह लाख रुपए है। और ये जो टू एंड हाफ कहाँ से लिया मैंने, वो यहाँ से लिया है, ठीक है। यहाँ पे एक्चुअली मैं देख रहा हूँ वो जो मैंने आलू वाली कहानी सुनाई ना, उसका यूज़ यहाँ पे है नहीं, क्योंकि उन्होंने कहा ही नहीं उसके बारे में। ये तो मैं दिखाता एक क्वेश्चन अभी आएगा फ्यूचर में, बताऊँगा आपको कि वहाँ पे हम लोग ना उसका भी यूज़ करेंगे कि मैंने कैसे सब्जी पूरी बनाई और क्या होता है, ठीक है। चलिए अब आती है बात यहाँ पे साहब two point five into upon twelve divided by fifteen lakh, ये कितना आ गया आपका, ये आपका आ गया तीन लाख बारह हज़ार पाँच सौ। सबको जोड़ दीजिए, इसको, इसको, इसको और इसको, इन चारों को अगर आप जोड़ते हैं तो ये आपका आता है five lakh eighty seven thousand five hundred. और ये क्या है आपका, ये आपका करंट एसेट्स आ गया। अब हम करंट लाइबिलिटी की भी बात कर लेते हैं। आइए अब ज़रा इसको नोट कर लिया, मैं मिटाने वाला हूँ इसको, मिटा के चलिए अगले पेज पर लिख देता हूँ, मैं कहीं और लिख देता हूँ, चलिए यहाँ लिख देता हूँ मैं। अब हम बात करते हैं साहब लाइबिलिटीज़ के बारे में। Value of current liabilities, number one material. अब पता है मैं कहाँ से निकाल रहा हूँ ये सब कुछ, ये मैं निकालने वाला हूँ यहाँ से। ये जो दिया ना क्रेडिट टेकन, तो हम लोग इतने महीने का क्या लेते हैं, इतने महीने का रिलीफ लेते हैं, है ना, इतने महीने बाद हम देते हैं, रिलीफ नहीं लेते, रिलीफ तो लेते हैं ठीक है, वो साइकिल में यूज़ होगा, लेकिन इतने दिन तक हम क्या रखते हैं, उधारी रखते हैं, मतलब इतने दिन तक हमारी क्या रहती है, लाइबिलिटी रहती है। तो लाइबिलिटी कितनी रहती है देख लेते हैं, ऑन एवरेज लाइबिलिटी हमारे पास कितनी ऑन एवरेज रहती है हमेशा। मटेरियल आपका साहब यहाँ पे दिया हुआ है टू मंथ्स रहता है, तो ये हो जाएगा two by twelve into material कितने का है साहब, साढ़े चार लाख रुपए का है। देख रहे कुछ मुश्किल नहीं है। कितना आ गया ये, ये आपका आ गया सेवेंटी फाइव थाउजेंड। इसके बाद साहब आपका लेबर कितना दिन रहता है, लेबर आपका पेमेंट का जो करते हैं साहब, लेबर का पेमेंट आप एक वीक बाद करते हैं तो वन अपॉन फिफ्टी कर दीजिएगा, फिफ्टी टू मत करिएगा, क्वेश्चन में दिया हुआ है। Three lakh seventy five thousand, ये आपका आ गया साहब सात हज़ार पाँच सौ। लेबर के बाद आपका वेरिएबल ओवरहेड साहब, वेरिएबल ओवरहेड जो है आपका वो एक महीने का है, तो ये हो गया इंटू एक लाख पचास हज़ार, ये हो गया आपका साहब बारह हज़ार पाँच सौ। इतना भी आपके पास समस्या रहती है, मतलब इतनी लाइबिलिटी रहती है। फिक्स्ड ओवरहेड जो रहता है वो कितना रहता है साहब, वो आपका रहता है एक महीने के लिए एक बटा बारह इंटू दो लाख पच्चीस हज़ार, ये हो जाएगा आपका एटीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी। इसके बाद साहब आपका सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन वालों का भी पैसा आप समय पे नहीं देते हैं, कितना दिन बाद, आधे महीने बाद देते हैं साहब, तो one zero point five divided by twelve into seventy five thousand, ये आपको मिल जाएगा थ्री वन टू फाइव। टोटल कर लीजिए, ये आपको मिल जाएगा one one six eight seven five negative में। तो वर्किंग कैपिटल कैसे निकलता है अब निकाल के देख लेते हैं हम लोग। Working capital is equal to current assets minus current liabilities. Current assets का जो टोटल हमने निकाला था वो निकाला था five lakh eighty seven thousand five hundred minus current liabilities एक लाख सोलह हज़ार आठ सौ पचहत्तर। कितना मिल गया आपको ये? ये आपको मिल गया साहब फोर लाख एक लाख पाँच लाख रुपये, four lakh seventy thousand six hundred and twenty five साहब। ये आपका क्या हो गया, ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, आई होप आपको मज़ा आया होगा, और एक बार दो बार फिर से देख लीजिएगा और आपको और मज़ा आ जाएगा। Thank you so much for watching my videos. हम लोग इसके बाद स्टार्ट करेंगे chapter number eight. Thank you so much, bye bye, take care everyone. खूब पढ़ाई करें, खूब अधिकारी बने।